Good evening friends, I am advocate Amit Kumar Gupta. अपने income tax के केसेस की सीरीज़ में आज जो मैं आप लोगों के साथ केस डिस्कस करने जा रहा हूँ वो black money undisclosed foreign income and assets and imposition of tax act 2015 पर है। ये केस 420 आईटीआर पेज नंबर 140 पर रिपोर्ट हुआ और इस केस का नाम है union of India and others versus Gautam Khaitan. दोस्तों, इस केस के फैक्ट्स इस तरीके से हैं। इस केस में असेसी को एक नोटिस आया और असेसी ने उस नोटिस को Delhi High Court में चैलेंज किया। हाई कोर्ट में चैलेंज करने का जो असेसी का लॉजिक था वो ये था कि जब ये कानून लाया गया तो इस कानून में ये कहा गया कि ये एक्ट जो है वो 1 अप्रैल 2016 से लागू होगा। Black money undisclosed foreign income and assets and imposition of tax act 2015 के सेक्शन 1 सब सेक्शन 3 में ये लिखा हुआ है कि ये कानून जो है वो 1 अप्रैल 2016 से लागू होना है और इस कानून में को लागू कराने के लिए डिपार्टमेंट जो है वो 1 जुलाई 2015 को एक नोटिफिकेशन लाया, जिस नोटिफिकेशन में ये कहा गया कि असेसी को 30 सितंबर 2015 तक अपने असेट्स डिस्क्लोज़ करने हैं जो कि उसने डिस्क्लोज़ नहीं किए हैं पहले, और उस पर 31 दिसंबर 2015 तक टैक्स, इंटरेस्ट और पेनल्टी जो भी बनता है वो जमा कराना है। असेसी ने इसी बात को चैलेंज किया कि ये संभव नहीं है कि कानून तो लागू हो 1 अप्रैल 2016 से और डिपार्टमेंट जो है वो नोटिफिकेशन ला करके इस कानून के में जो भी असेसी ने कंप्लायंस पूरा करना है वो उससे पहले की डेट रख दे। तो जब Delhi High Court ने इस चीज़ को स्टडी किया तो Delhi High Court को असेसी की बात ठीक लगी और Delhi High Court ने डिपार्टमेंट के नोटिस पे स्टे लगा दिया। बाद में डिपार्टमेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट गया और जब सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मैटर को स्टडी किया तो सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि डिपार्टमेंट ने सेक्शन 1 सबसेक्शन 3 में बदलाव करके एप्लीकेबिलिटी थी 1 अप्रैल 2016 से, उसकी एप्लीकेबिलिटी को प्रीपोन कर दिया 1 जुलाई 2015 से। पार्लियामेंट जो है वो नोटिफिकेशन ला करके उसकी जो डेट की एप्लीकेबिलिटी थी उसको 1 जुलाई 2015 कर दिया और ये कहा गया कि असेसी ने 30 सितंबर 2015 तक अपने एसेट्स को डिस्क्लोज करना है और 31 दिसंबर तक टैक्स पे करना है। और सुप्रीम कोर्ट ने यह भी पाया कि ऐसा करने का जो लॉजिक था वो ये था कि डिपार्टमेंट जो है वो इस एक्ट के और इस नोटिफिकेशन की एनोमली को दूर करना चाहती थी, क्योंकि एक्ट 1 अप्रैल 2016 से लागू होना था और जो असेसी ने अपनी इंफॉर्मेशन देनी थी वो उससे पहले देनी थी और टैक्स भी उससे पहले जमा करना था। तो खाली जो आ, मतलब इस एक्ट को प्रीपोन करने का जो पर्पस था वो कोई गवर्नमेंट की इंटेंशन ख़राब नहीं थी, खाली वो ये था कि एक टेक्निकलिटी जो दिक्कत आ गई थी, खाली नोटिफिकेशन के द्वारा उसको चेंज करके कानून को एक अप्रैल दो हज़ार एक जुलाई 2015 से लागू कराया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये पाया कि आ, खाली इस बात पे जो है वो सारे कानून को जो है आ, मतलब ख़राब नहीं किया जा सकता और सुप्रीम कोर्ट ने ये डायरेक्शन दी कि आ, जो हाई कोर्ट ने असेसी के अगेंस्ट असेसी के फेवर में जो है वो स्टे दिया है उसको अपलिफ्ट किया और डिपार्टमेंट के फेवर में अपना डिसीजन दिया। Friends, I hope that you will like the deliberation of this case and this case help us to understand the things that whenever some notification or circular uh, are issued for the uh, removing some difficulties, uh, then they have the binding force uh, in the law. Thank you friends.